हेलो ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 7th Class के लिए Civics चैप्टर नंबर 8। हो सकता है ये आपकी बुक में चैप्टर नंबर 7 हो और थोड़ा बहुत बदलाव और भी इसमें हो सकता है, क्योंकि मेरे पास ये बहुत साल पुरानी पीडीएफ है और मैंने नोट्स इसमें बना दिए हैं, तो मैं अब इसी में से आपको करवा रहा हूँ। कोई थोड़ी बहुत चेंजिंग होगी तो उस हिसाब से आप इसे देख लीजिएगा। तो हमने देखा था तो चैप्टर, इस चैप्टर के अंदर मार्केट के बारे में हमने समझा था कि मार्केट्स कौन-कौन सी होती है। हमने देखा था कि जो वीकली मार्केट है वो चीप होती है और वो क्यों होती है। वीकली मार्केट के बाद कई ऐसी मार्केट्स भी होती है जो आपके आसपास होती है, और ये जो वीकली मार्केट के अंदर जो ट्रेडर्स होते हैं वो कैसे अपना बिजनेस करते हैं वो भी यहाँ हमने समझा था एक एग्जाम्पल के तौर पर। अब वीकली मार्केट के बाद बारी आती है उन दुकानों की जो हमारे आसपास होती है। ये टॉपिक अभी हम देखेंगे, तो इसे अच्छे से समझिएगा। We have seen that the weekly markets offer a variety of goods. However, we also buy things from other kinds of markets. There are many shops that sell goods and services in our neighborhoods. We may buy milk from the dairy, groceries from departmental stores, stationery, eatables and medicines from other shops. तो ये वो मार्केट है जो कि आपके आसपास होती है, आपके पड़ोस में या थोड़ी सी दूर जा कर के, जिसे हम बाजार कहते हैं, वहाँ पर। तो ये वीकली नहीं लगता, ये हर दिन अवेलेबल होता है, जहाँ पर जा कर के आप अपना सामान ला सकते हैं, ज़रूरत की चीज़ आपको वहाँ मिल जाती है। और ये शहरों में, कस्बों में, अब तो गांवों के अंदर भी होती है। तो हमने देखा था कि जो वीकली मार्केट है वो आपको कई तरीके का सामान प्रोवाइड करती है, तरह तरह का सामान प्रोवाइड करती है जो आपकी ज़रूरत का होता है। जबकि ऐसी मार्केट्स भी होती है जहाँ से हम सामान खरीदते हैं और वो मार्केट्स होती हैं आपके आस पड़ोस के अंदर। कई टाइप की शॉप्स होती है, दुकानें होती है, जहाँ पर आपको जो कई तरीके का सामान और सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि अब आप कहेंगे सर्विसेज कौन सी सर्विसेज, जैसे कि मान लिया कोरियर सर्विसेज है, उसके लिए दुकान होगी, वहाँ पर जा कर के आप अपना पैकेट है, सामान है, पकड़ा देते हैं और एड्रेस लिख करके दे देते हैं। तो वो आपका सामान आपके रिलेटिव या जो आपके नॉन के अंदर है, जहाँ पर आपको सामान पहुँचाना है, वहाँ ये अपना आपका सामान पहुँचा देते हैं, राइट। इसी तरीके से कोई फ्रिज को ठीक करने वाले की भी शॉप हो सकती है, मैकेनिक्स की शॉप हो सकती है, है ना, किसी कारपेंटर की शॉप हो सकती है, है ना। इस तरह की कई तरह की शॉप्स होती है जो कि आपको सर्विस प्रोवाइड करती है। तो ये सर्विसेज के बारे में ये बात कर रहे थे। तो आप वहाँ से, जैसे डेयरी हो गई तो वहाँ से दूध खरीद सकते हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर हो गया तो वहाँ से ग्रोसरीज जैसे कि आ, जो परचूनी का सामान होता है, दालें, सब्जी, सब्जी तो नहीं होती आजकल तो, चलो ये जो है ग्रोसरीज स्टोर्स के ऊपर ये चीज़ें भी मिलती है, सब्जी फ्रूट्स वगैरह कुछ रख लेते हैं ये। बाकी आपको यहाँ पर आपके जो डेली यूज का सामान है वो सब मिल जाता है। और स्टेशनरी जैसे कि बुक्स, नोटबुक्स, पेंसिल, ये सामान भी मिल जाता है। ये भी इनके भी स्टोर्स वहाँ होते हैं। खाने पीने की चीज़ें के हो, चाहे वो स्वीट्स हो, चाहे फ्रूट्स वेजिटेबल्स हो, चाहे टॉफ़ीज़ वगैरह हो, है ना, केक्स वगैरह हो, मेडिसिन दवाइयों वाले भी, तो ये सब सामान्य आपको उन जो दुकानों से आपके आसपास की मार्केट से मिल जाती है। Many of these are permanent shops while others are roadside stalls such as that of the vegetable hawker, the fruit vendor, the medicine uh, mechanic etcetera. इनमें से कई दुकानें परमानेंट होती है, जबकि कुछ और रोड साइड स्टॉल भी होती है जो कि वहीं पर मार्केट में थोड़ी सी दूरी पर या रोड के ऊपर या फुटपाथ पर भी लगा लेते हैं। थोड़ी सी जहाँ भी उनको जगह मिले वहाँ पर वो अपनी स्टॉल लगा लेते हैं। तो वो भी आपको नज़र आ जाएंगे, जिसमें सब्जी बेचने वाले, फ्रूट बेचने वाले, रेडी वाले भी हो सकते हैं और जो मैकेनिक्स है वो भी हो सकते हैं, और छोटे मोटे सामान भी बेचते रहते हैं, जैसे कि जुराबे वगैरह है, सर्दियाँ आ गई है तो मोटे गर्म जुराबे वो बेचेंगे, या फिर गर्मियों में कोई जो जुराबे वगैरह है या बैग है या फिर कंघी वगैरह है, है ना, ये सब चीज़ें वो बेचते हैं।
तो यहाँ क्वेश्चन बनाया था, write name of few more shops other than weekly markets from where we can buy goods. कुछ और शॉप्स के नाम बताइए वीकली मार्केट के अलावा जहाँ से आप अपना सामान खरीद सकते हैं। तो वो ये कुछ आप ये नाम उसमें लिख सकते हैं। ठीक है, एक बार हम ये ऊपर वाला टॉपिक है ये देखते हैं, और ऐसा होता भी है। इसका फ़ायदा होता है जो आप सामान वगैरह खरीदते हैं आपके आसपास की जो मार्केट होती है, तो वहाँ पर आपको, क्योंकि वो आपको जानता है, आप उनको जानते हैं और वहाँ से सामान लेते रहते हैं, तो वो क्रेडिट के ऊपर भी आपको सामान प्रोवाइड कर देते हैं। यानी कि आपने सामान खरीद लिया, लगातार लेते रहे हैं, ये नहीं कि भी हर बार पैसे लेके जाओ और उन्हें पे करो। आपका जो हिसाब बनता है वो फिर वो हफ्ते के हफ्ते कर कह लीजिए या फिर महीने में एक दिन है वो कह लीजिए, और वो टाइम टू टाइम फिर उसको निपटाते रहते हैं। वो आपको उधार पर पैसे, उधार पर जो सामान है वो दे देते हैं। कई जो दुकानदार है वो उधार पर पैसे भी दे देते हैं। होता है सबका अपना अपना सिस्टम, तो वो शायद से इंटरेस्ट लेते होंगे उसके ऊपर। Sujata and Kavita were sent to buy groceries from their neighbourhood shop. This was the shop they usually went to. Sujata और कविता को भेजा गया कुछ ग्रोसरीज आइटम, कुछ किराने का सामान, दालें, सब्जी, तेल वगैरह कुछ ऐसे सामान है, अपने पास की दुकान से लाने के लिए उनको भेजा गया। ये वो शॉप थी जहाँ पर वो आमतौर पर जाते हैं, यूजुअली जाते हैं। आपके पास भी कई ऐसी शॉप्स होगी आसपास जहाँ पर मम्मी पापा आपको भेज देते होंगे, जाओ वहाँ से पप्पू की दुकान से, <laughs> बाबू की दुकान से, या किसी और के जो नाम देते हैं वहाँ से ये सामान ले आओ। और ये जो दुकान है ये काफ़ी क्राउडेड है, आज बहुत भीड़ लगी हुई है यहाँ पे। The shop owner manage the shop herself with two helpers. When they manage to get into the shop, Sujata dictated a list to her. She in turn began asking her helpers to weigh and pack the items. Meanwhile, Kavita looked around. तो ये काफ़ी क्राउडेड जगह हो गई उनके लिए, क्योंकि वो काफ़ी अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी सामान प्रोवाइड करते हैं। देखिए मेहनत करते हैं तो तरक्की तो होती है। तो इन्होंने मेहनत की है, सही रेट पर चीज़ें प्रोवाइड करी है, पैसे भी लगाए हैं, तो जिसकी वजह से लोगों का इन पर विश्वास है और यहाँ पर काफ़ी भीड़ लगी हुई है। शॉप ओनर ने अपने काम को संभालने के लिए दो एक्स्ट्रा हेल्पर्स रख रखी है और ये लेडी है जिन्होंने अपना ये स्टोर खोला हुआ है। अच्छा, अब जब ये दोनों गुड़िया लड़कियाँ जो है पहुँच चुकी है दुकान के ऊपर, तो सुजा सुजाता एक पूरी लिस्ट है उस लेडी को बताती है, सुनाती है कि मुझे ये ये सामान चाहिए। और अब वो क्या कह रही है? वो कह रही है उसके हेल्पर्स से कि वो उसके सामान, उसके लिए सामान तोल दे और सामानों को, और जो सामान है उसको, उस जो आइटम्स है वो सामान है उनको पैक कर दे। इसी टाइम पर कविता का काम होगा कि वो क्या कर रही है, वो आसपास अभी देख रही है कि टाइम पास हो रहा है उसका, है ना। सुजाता सामान ले रही है तो इतने टाइम टाइम पर तो पास करना होगा, तो अलग अलग चीज़ें देख करके अच्छा टाइम पास हो जाता है। On the top left shelf there were different brands of detergent cakes. ऊपर ही ऊपर लेफ्ट साइड में शेल्फ के ऊपर अलग अलग ब्रांड की डिटर्जेंट्स केक्स पड़ी हुई है, जैसे कि आ, कई तरह की, जैसे नीमा हो गई, निरमा हो गई, रिन हो गई, एरियल हो गई, ऐसी विम हो गई, नहीं तो इस तरीके की डिटर्जेंट केक्स है वो जो कपड़े वगैरह धोने वाले भी है, वो साबुन की साबुन रखी हुई है। Another shelf had toothpaste, talcum powder, shampoo, hair oil और different kinds and different colours looked so attractive. On the floor lay a few sacks. अब दूसरी तरफ एक और शेल्फ के अंदर टूथपेस्ट रखे हुए हैं, पाउडर वगैरह रखे हुए हैं, शैम्पू रखे हुए हैं, हेयर ऑयल है, बालों पे लगाने वाला तेल, शैम्पू और अलग अलग ब्रांड की, है ना, अलग अलग ब्रांड की अलग अलग कलर की जो ये चीज़ें हैं, ये सब की सब काफ़ी सुंदर नज़र आ रही है। और जो ज़मीन के ऊपर कुछ बोरिया सी पड़ी हुई है, उसके अंदर कुछ और सामान पड़ा होगा, हो सकता हो दालें हो, आटा हो, चीनी हो, है ना, गेहूं हो या कुछ और सामान हो। अब मुझे पता है कि आपके दिमाग में ये बात दौड़ रही है, ये टेलकम क्या है। टेलकम यानी कि सुगंधित, जो अच्छे सुगंध वाली जो पाउडर होते हैं वो। और सैक्स जो है ये बोरिया होती है, है ना, जो बोरिया वगैरह देखी होगी आपने, थैले, वो पड़े हुए हैं ये। It took almost twenty minutes to weigh and pack all the groceries. Then Sujata showed her notebook. The woman noted the amount of rupees 1550 in the notebook and gave it back. She also noted the amount in her big register. Then Sujata took the heavy bags out of the shop. Her family will pay for the purchases in the first week of the next month.
अब क्या चल रहा है, इसके इतना सारा सामान पैक करने में इसे ट्वेंटी मिनट्स के आसपास लग गए, सारे ग्रोसरीज आइटम को पैक करने में, सारे सामान को पैक करने में। सुजाता ने फिर क्या किया, जैसे ही सब पैकिंग हो गई, यानी कि अब ये घर पर जाने वाली है तो अब हिसाब किताब तो करना होगा ना, लेकिन ये हिसाब किताब एक का एक अलग तरीका है। वो सुजाता क्या करती है, अपनी नोटबुक है वो उसे दिखाती है और उसे देती है, जिसमें जो हैंड राइटिंग होगी वो इस डिपार्टमेंटल स्टोर के ऑनर की होगी, इस लेडी की होगी। वो वुमेन इस पर फिफ्टीन फिफ्टी रुपये, अब आपके पास कुछ और अमाउंट हो सकती है, मुझे मैंने कल पढ़ाया था थ्री थाउजेंड रुपीज़ था अमाउंट, तो वो अमाउंट जो है वो उन, उस, उन्होंने उस पर लिख दी उस नोटबुक में जो सुजाता के पास थी, और इसे वापस सुजाता को दे दिया। तो राइटिंग जो चल रही है वो सिर्फ डिपार्टमेंटल स्टोर के ऑनर की चल रही है, इसमें सुजाता या उनके परिवार का कोई भी जो राइटिंग है वो नहीं मान्य होगी। साथ ही साथ वो ये चीज़ अपनी खुद की नोटबुक के अंदर भी कर लेती है। आजकल तो खाता बुक है, ओके क्रेडिट, ऐसा कुछ ये ऐप्स है और कई तरह की ऐप्स आ चुकी है जिसमें कि ये सब कुछ हिसाब किताब बड़ा अच्छे तरीके से मैनेज हो जाता है, है ना। लेकिन पुराने टाइम पर ये नोटबुक के अंदर इस तरीके से करते हैं। और फिर क्या होता है, सुजाता इस भारी सामान को लेती है और शॉप से बाहर निकल जाती है। अब उसकी फैमिली जो है इस अमाउंट को या फिर जो भी इस महीने की जो टोटल अमाउंट होगी वो एक साथ अगले महीने की पहले हफ्ते में पे कर देंगे और वो हिसाब चुकता हो जाएगा, जैसे कहते हैं उत्तरम पात्रम <laughs> ये हो जाएगा। अब आगे है, shops in the neighbourhood are useful in many ways. They are near our home and we can go there on any day of the week. Usually the buyer and the seller know each other and these shops also provide goods on credit. This means that you can pay for the purchases later. तो यहाँ है कि इन शॉप्स का फ़ायदा क्या होता है। How do the shops in our neighbourhood useful for us. पहली बात तो ये हो जाती है कि जो शॉप्स है हमारे पड़ोस में है और ये हम इस पर जब कभी चाहें तभी जा कर के अपना सामान ले सकते हैं एक वर्किंग टाइम के अंदर। जैसे कई शॉप्स है वो सुबह छः बजे खुल जाती है तो कई दस बजे खुलती है और रात को आठ बजे तक होती है, तो कई बिल्कुल पड़ोस में होती है तो वो रात के दस बजे तक भी खुली रह जाती है, है ना। ये उनके घर के पास होती है और यहाँ पर आप हफ्ते के किसी भी दिन दिन जा कर के ला सकते हैं सामान को। यूजुअली आमतौर पर जो बायर्स है, सेलर है, वो एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं और इसकी वजह से वो उधार पर सामान दे देते हैं और जो कस्टमर है वो उधार पर सामान ले पाते हैं उनसे, जब पैसे होते हैं तो वो पे कर देते हैं। क्लियर हुआ? इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अब आपने परचेज कर लिया है, इसको आप पे बाद में कर सकते हैं। As we saw in Sujata's case for you might okay for के बाद कुछ है यहाँ पर, फॉर एग्जाम्पल, तो ये यहाँ पर है। और इस तरीके से आप सुजाता के केस में भी इस चीज़ को पढ़ करके अच्छे से समझ ही गए होंगे कि क्रेडिट का क्या, कैसे क्रेडिट होता है, सामान सामान कैसे लिया जाता है, उधार पर लिया जाता है। अब आगे हम कुछ और टॉपिक है वो देखने जा रहे हैं। You might have noticed that there are different kinds of sellers even in the neighborhood markets. Some of them have permanent shops and others sell uh, their goods on the roadside. तो आपने देख लिया होगा, ये तो पहले भी आप देख पढ़ चुके हैं इस बारे में हम, कि जो मार्केट के अंदर जो पास की मार्केट होती है यहाँ पर भी ऐसी शॉप्स होती है। कई ज़्यादा सारी शॉप्स तो ऐसी होती है जो कि परमानेंट होती है, जो अपने घरों में भी खोल रखी होती है जिन्होंने, या ये कह लीजिए कि भी थोड़ी सी दूर जा कर के थोड़ा छोटा सा बाज़ार है वो आ गया, गाँवों के अंदर छोटे छोटे बाज़ार होते हैं तो वहाँ पे परमानेंट शॉप्स भी होती है। और साथ ही साथ कुछ लोग रोड साइड में या जहाँ पे उनको जगह मिले या फिर दुकानदार के सामने भी उनको कुछ पैसे दे करके वो अपना ठेला लगा लेते हैं, अपनी सामान जचा लेते हैं। ओके, क्लियर है ना? तो आपने देखा कि जो आपकी मार्केट होती है पड़ोस में, उसकी भी अलग अलग टाइप के सेलर्स होते हैं। अब यहाँ पर एक मॉल के बारे में डिस्कशन दे रखा है, वो देखिए। Angel Mall is a five floor shopping complex. Kavita and Sujata were enjoying going up and down in the lift. अभी कविता और सुजाता डिपार्टमेंटल स्टोर, जो ये ग्रोसरी स्टोर है, वहाँ पर जा कर के सामान लेकर के आती है। अब ये पहुँच चुकी है मॉल के अंदर, जो कि एक पांच मंजिला शॉप शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है। और कविता और सुजाता वहाँ पहुँच करके लिफ्ट के अंदर एंजॉय कर रही है, ऊपर और नीचे जा करके। आपने जो ये मूवीज वगैरह है, सीरियल्स के अंदर भी ऐसे मॉल्स नज़र आ जाते हैं जिसके अंदर वो ऊपर नीचे लिफ्ट में जा रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, और बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दीवारें होती है उस लिफ्ट की। ऐसे लगता है कि हम हवा में शक्तिमान बन गए हैं और उड़ रहे हैं, सुपरमैन बन करके। It seemed as if it was made of glass and they were able to see outside as they went up. ऐसा लगता है जैसे कि वो कांच की बनी हुई है, जबकि कुछ एक बढ़िया वाले मटेरियल की बनी होती है। कांच में तो थोड़ा सा दबाव डाल दे टूट जाएगा, और वो वहाँ से बाहर अच्छे से देख सकते हैं जैसे वो ऊपर जा रहे हैं तब।
कि नीचे क्या कुछ चल रहा है, सामान लोग ले रहे हैं और घूम रहे हैं। It was fascinating to see so many different kinds of shops such as the ice cream, burger, pizza and other food shops, shops full of home appliances, footwear and leather items as well as book shops. तो क्या हो रहा है, ये बहुत ही उन्हें हैरान कर देने वाली, एकदम रोमांच पैदा करने वाली चीज़ उनको वहाँ से लगती है, जहाँ पर अलग अलग तरह की शॉप्स है और वे शॉप्स किस किस आइटम की है, जिसमें आइसक्रीम होगी, बर्गर हो गया, पिज़्ज़ा हो गया, या कोई और फूड आइटम्स, फूड शॉप्स है, जैसे स्वीट्स वगैरह है, या कुछ और चीज़ें वो बेच रहे हैं, फास्ट फूड बेच रहे हैं। दुकानें अप्लायंसेस से भरी हुई है, यानी कि गैजेट्स से, जो इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी भी हो सकती है, कुछ और चीज़ें भी हो सकती है। जूते जो जूते चप्पल है उसकी, या किसी लेदर आइटम की, इन ये सब सामान इन बुक शॉप्स और जो वहाँ पर बुक शॉप्स भी है कि जहाँ पे किताबें मिलती है, तो ये सब सामान वहाँ पर इस मार्केट में अवेलेबल है और वो देख पा रहे हैं ऊपर से। While wandering about on the third floor, they entered a shop that was selling branded ready-made clothes. जब वो घूम रहे थे थर्ड फ्लोर पर, तो वो एक शॉप में एंटर करते हैं जो कि ब्रांडेड रेडीमेड क्लोथ्स बेचती है। Security guard looked at them as if he wanted to stop them but he did not say anything. अब जब वो एंटर कर रहे थे उस शॉप के अंदर, तो उन्हें लगा कि सिक्योरिटी गार्ड है, उसने उसको देख करके वो उसे रोकने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसने ऐसा किया नहीं। लगा कि शायद ये कुछ खरीदेंगे, तो थोड़ी सिक्योरिटी के लिए भी होते हैं और कुछ है आ, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो इसके लिए भी ये रखे जाते हैं सिक्योरिटी गार्ड। अच्छा, अब उन्होंने कुछ ड्रेसेस देखी उस ब्रांडेड शॉप के ऊपर जहाँ पे ब्रांडेड सामान मिलता है, ब्रांडेड कपड़े मिल रहे थे, और उन्होंने फिर टैग को देखा जो उनके साथ में लगे होते हैं, प्राइस लिखा होता है, उनमें से कोई भी 2000 से कम नहीं था। अब ये आपकी बुक में ज़्यादा भी हो सकता है। Almost five times the weekly market price, तो ये 2000 रुपये जो है लगभग वीकली मार्केट से 5 गुना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो वहाँ पर सामान 400 अबाउट का मिल सक मिल जाता है, तो यहाँ पे 2000 या उससे ज़्यादा का है, वहाँ पे 400 या उससे ज़्यादा या कम थोड़ा सा उतने में सामान वो मिल जाता है जो कि यहाँ पर मॉल में मिल रहा है उससे काफ़ी सस्ता है। और क्लियर हो गया होगा, मॉल के अंदर यानी कि महंगा सामान होता है क्योंकि वो ब्रांडेड होता है और कुछ उनको ज़्यादा पैसे पे करने पड़ते हैं, किराया भरना पड़ता है, बिल वगैरह भरना पड़ता है, जो आपने देखा था वीकली मार्केट में ऐसा नहीं होता, जिसकी वजह से वो सामान सस्ते होते हैं। और ज़्यादातर के अंदर क्या होता है, एक रेट होता है इनका, बार्गेनिंग नहीं कर सकते आप। वीकली मार्केट में आप बार्गेनिंग कर सकते हैं। I will take you to another shop which has good quality readymade clothes at more reasonable prices. Sujata Kavita के कान में कहती हैं दो हज़ार रुपये का टैग देख करके, चलो मैं तुम्हें कुछ ऐसी दूसरी शॉप पे लेके चलूँगी जहाँ पे अच्छी क्वालिटी का सामान है, रेडीमेड क्लॉथ है और वो ज़्यादा अच्छे प्राइस है। तो मैं तो ये कहूँगा कि जैसे जो ब्रांडेड कपड़े होते हैं या ब्रांडेड शूज़ होते हैं या ब्रांडेड चीज़ें होती है, इनके अंदर इनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, जिसकी वजह से इनमें शाइनिंग भी बनी रहती है, अच्छे दिखते भी हैं और फिर ये ज़्यादा चलते भी हैं उनके मुकाबले, उनसे कहीं ज़्यादा चलते हैं, पाँच गुने से भी ज़्यादा चलते हैं, राइट। तो ये इसलिए इनका जो रेट है इतना हाई होता है। अब इसके बाद का जो टॉपिक है वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके, यहाँ कुछ क्वेश्चंस भी है। एक तो ये क्वेश्चन है, why do you think the guard wanted to stop Kavita and Sujata from entering the shop? What would you say if someone stops you from entering a shop in a market? तो ये तो आपको क्वेश्चन आंसर आपकी बुक में भी मिल जाएंगे। वैसे हम इसको डिस्कस करना चाहें तो देखिए कि आपको क्या लगता है कि भी जो गार्ड कविता और सुजाता को क्यों रोकना चाहता होगा और आपके साथ क्या होगा, आप क्या करना चाहेंगे उस वक्त जब आपको कोई ऐसे रोके तो। तो यहाँ पर जो ये कविता और सुजाता का केस है, यहाँ पे क्यों रोकना चाहता होगा, वो इसलिए रोकना चाहता होगा क्योंकि एक तो भीड़ भाड़ ज़्यादा हो जाती है। कई बार कोई जो लोग हैं वो विंडो मार्केटिंग करने के लिए आते हैं, मतलब देखने के लिए, टाइम पास करने के लिए, जिसकी वजह से अंदर शॉप में काफ़ी दुकान, काफ़ी ज़्यादा भीड़ इकट्ठी हो जाती है और फिर थोड़ा चोरी का भी डर रहता है। ये बच्चे तो बड़े समझदार हैं, बहुत अच्छे हैं, मासूम हैं, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो कि चोरी करने के इरादे से अंदर जाते हैं। तो सिक्योरिटी गार्ड का तो ये काम ही होता है कि भी इनको इंस्ट्रक्शन दी जाती है, इस हिसाब से ये रोकते हैं। तो आप ये उस वक्त कैसा रिएक्ट करेंगे, भाई मेरे को अगर कोई ऐसे रोके तो क्यों भाई, हम सामान लेने के लिए जा रहे हैं, कोई ऐसे ही थोड़ा ना जा रहे हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि, और ज़्यादा ही आर्ग्यूमेंट हो जाए, वैसे तो वो आर्ग्यूमेंट करेंगे ही नहीं आपके साथ में, और अगर आर्ग्यूमेंट करते हैं तो आप अपना उसको थोड़ा सा तो कह ही सकते हैं कि भाई देखो अगर आपको ये ऐसे रोकना ही होता है तो इस दुकान को ही बंद कर दो, क्यों आपने ये खोली हुई है, हमने कोई ऐसे ही थोड़ा ना हमारा टाइम पास कर रहे हैं, वो आपको रोकेंगे भी नहीं। तो इस तरीके से ये कुछ वजह होती है जिसकी वजह से सिक्योरिटी गार्ड आपको रोकते हैं और इनको इंस्ट्रक्शन दी भी दी जाती है। अब ऊपर भी कुछ क्वेश्चन थे। Why did Sujata carry a notebook? Do you think this system is useful? Can there be a problems? तो क्वेश्चन है कि सुजाता के पास नोटबुक क्यों थी, क्या आपको लगता है कि ये वाला जो सिस्टम है यूजफुल है, क्या इसमें कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है? तो सुजाता ने वो नोटबुक अपने साथ क्यों रखी थी? So that they can see that what can they have to pay in the first week of the month and what is the account, how much do they have to pay. मतलब टोटल अकाउंट को रखने के लिए वो ये चीज़ें करेंगे ना, है ना। और do you think this system is useful? हाँ, ये सिस्टम यूजफुल है, इसकी वजह से वो बार बार पैसे लेने देने से वो उनको दिक्कत नहीं होती और वो क्या है एक बार में ही पे कर देते हैं। ये तब भी यूज़फुल होता है कि भाई आपको पता है कि भाई आ, आ, महीने की स्टार्टिंग के अंदर एक या दो तारीख को आपको इनकम मिलने वाली है, पैसे मिलने वाले हैं, तो वो आप एक साथ पे कर देते हैं। क्या इसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है? यहाँ प्रॉब्लम तब होती है जब उधार देने वाला जो है वो तो चीटिंग नहीं करेगा, किसी रेयर केसेस में चीटिंग हो सकती है, बाकी आपके पास तो नोटबुक होती ही है तो वो चीटिंग इसी वजह से नहीं कर पाता है। एक आपके पास इस तरफ होती है और एक उसके पास होती है, तो उसमें डिफरेंट तो हो ही नहीं सकते ना, अगर ध्यान ना रखा जाए तो हो सकती है। और कई बार जो है उधार लेने वाले हैं वो गड़बड़ी कर जाते हैं या फिर पैसे देते ही नहीं हैं। तो कहते हैं ना कि वो आ, मांगते हुए तो आप बिल्ली होंगे और जब आ, आप उधार ले रहे हैं और जब जिसने उधार दिया अगर वो पैसे मांग ले तो आप शेर बन जाते हैं। तो ये वाला केस भी कभी कभी हो जाता है, तो बड़े सोच समझ के उधार देना पड़ता है। What are the different kinds of shops that you find in your neighbourhood? What do you purchase from them? तो इसमें वही चीज़ें आ जाएगी, परमानेंट शॉप वाली भी होती है, वेंडर्स भी होते हैं, है ना, रोड साइड में भी होते हैं लोग, तो वे वाला आइटम है वो उस तरह की, की शॉप्स होती है और वहाँ से हम सामान खरीदते हैं डेली यूज का, जैसे कि ग्रोस ग्रोसरीज कह लीजिए, वो परमानेंट शॉप से होती है, और वेजिटेबल फ्रूट्स वो हम वेंडर से ख़रीद लेते हैं। Why are goods sold in permanent shops costlier than those sold in the weekly market और बाय रोड साइड हॉकर्स? तो इसमें हम पहले देख चुके हैं वीकली मार्केट के अंदर उनको इलेक्ट्रिसिटी का जो किराया है वो भरना पड़ता है, रेंट भरना पड़ता है शॉप का, है ना, टैक्स वगैरह पड़ना, टैक्स है, गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ता है वगैरह वगैरह, इस वजह से वो महंगा होता है। ओके स्टूडेंट, तो इस तरीके से हमने इतना ये अच्छे से समझ लिया, कर लिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर जिसमें हम इसके आगे के पार्ट को करेंगे। होप सो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके लिए स्टडी को आसान करने की। Bye, always have a great time.